हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Seed IT solution. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दोस्तों एक नहीं बल्कि तीन तीन नई internship की अपॉर्चुनिटी के बारे में, जो कि आपको Disney hotstar और hackerearth के प्लेटफॉर्म से ऑफर हो रही है। इसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। अगर आप 2019, 20, 21, 22 batch के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किसी भी ब्रांच से कर रहे हैं, किसी भी डिग्री को कर रहे हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बीएससी, एमएससी, IT कर रहे हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। आप बीसीए कर रहे हो, एमसीए कर रहे हो, बी बीटेक किसी भी ब्रांच से कर रहे हो, एमई एमटेक किसी भी ब्रांच से कर रहे हो, बीबीए कर रहे हो, एमबीए कर रहे हो तो आप इस internship के लिए अप्लाई कर सकते हो। जो पहली internship है दोस्तों Disney hotstar की, वो एक नॉन टेक्निकल internship है जिसके लिए कोई भी अप्लाई कर सकता है। वहीं पे अगर बात की जाए hackerearth की internship के लिए तो इसके लिए आपको टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए। अगर आपको python आता है, HTML आता है, Java आता है या फिर आपको जावास्क्रिप्ट आता है तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। hackerearth की तरफ से दोस्तों एक नहीं बल्कि आपको दो दो internship ऑफर हो रही है, जिसके बारे में आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। और इन सारे internship में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा internship का, इसके अलावा स्टाइपेंड मिलेगा, लेटर ऑफ रिकमेंडेशन मिलेगा और अगर आप इस internship को अच्छे से करेंगे तो आप इसे फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी में भी कन्वर्ट कर पाएंगे। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इन्हीं तीनों internship के बारे में बात करने वाले हैं। लेकिन इसके पहले अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और telegram चैनल से जरूर जुड़िएगा दोस्तों, जहां पे आपको internship फ्री कोर्स से रिलेटेड हमेशा अपडेट मिलते रहते हैं। लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। तो पहले हम बात करते हैं दोस्तों Disney hotstar के इस नॉन टेक्निकल internship के बारे में, फिर हम बात करेंगे दोस्तों hackerearth के दो दो टेक्निकल internship के बारे में। तो दोस्तों हाल ही पे Disney hotstar ने अपने लिंक्डइन प्रोफाइल पे इस internship के बारे में बताया है और अगर आपका यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है तो यहाँ पे जो internship का लोकेशन होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों मुंबई महाराष्ट्र। अगर आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो शुरुआत के कुछ दिन आपको घर बैठे हुए ट्रेनिंग को अटेंड करना होगा, उसके बाद आपको मुंबई लोकेशन जाके ज्वाइन करना होगा। यहाँ पे दोस्तों आपको स्टाइफंड भी मिलने वाला है और आपको यहाँ पे ट्रेनिंग भी दी जाएगी। अब अगर बात कर ले कि आपको इस internship के दौरान क्या काम करना होगा, तो इंडिया में जो भी इनका सब्सक्रिप्शन का बिजनेस है उसे किस तरीके से ग्रो किया जाए, इसके ऊपर आपको एनालिसिस करना है, आपको टीम के साथ मिलकर डिस्कस करना है कि किस तरीके से हॉटस्टार के जो भी सब्सक्रिप्शन बिजनेस है उसे इंडिया पे बढ़ाया जा सकता है। इसके लिए दोस्तों आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है वो काफी अच्छा होना चाहिए, आपको हिंदी इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल अच्छी होनी चाहिए, आपकी एनालिटिकल स्किल अच्छी होनी चाहिए। तो ये सारी चीजें यहाँ पे इन्होंने मेंशन की है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो दोस्तों तो आपको अप्लाई का बटन मिलेगा, जिस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आएगा। यहाँ पे वापस से उन्हीं चीजों को बताया गया है और जब आप यहाँ पे अप्लाई फॉर this job पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आने वाला है जिसे आपको फिल करना है।
आपको अपना रिज्यूम यहाँ पे अपलोड करना है, अपना नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर। अगर आप ऑलरेडी कहीं पे जॉब कर रहे हो और इस internship को करना चाहते हो तो आप अपने जो भी कंपनी का नाम है उसे भी मेंशन कर सकते हो। इसके अलावा आपको कुछ यहाँ पे लिंक्स प्रोवाइड करने हैं, जैसे लिंक्डइन का, ट्विटर का, गिटहब का, और यहाँ पे आपको कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन अगर लिखना है तो ये लिख सकते हैं और सबमिट करना है। इसके बाद आपका ये इन्फॉर्मेशन इनके टीम के पास चले जाएगा और अगर आपका रिज्यूम उन्हें पसंद आएगा तो आपको ईमेल के थ्रू वो नोटिफाई करेंगे और आगे के राउंड्स आपके होंगे। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों hackerearth के टेक्निकल internship के बारे में। आप जब hackerearth के करियर पेज में आके देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो दो internship की अपॉर्चुनिटी देखने के लिए मिल जाएगी। एक आपको मिलेगा यहाँ पे S D E T intern का और एक मिलेगा engineering intern back end Python Django का। इस दोनों के लिए ही दोस्तों आप internship के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप चाहो तो दोनों के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर बात कर ले हमारे पहले internship की जो कि python Django की है, तो यहाँ पे इन्होंने बताया है दोस्तों कि ये जो internship है छह महीने की होने वाली है और ये एक फुल टाइम internship होने वाली है। अगर आपका सिलेक्शन हो जाएगा तो इसके लिए आपको इनके बेंगलुरु ऑफिस को जाके ज्वाइन करना होगा और वहां पे आपको internship को करना होगा। इसके लिए दोस्तों आपको python का अच्छा नॉलेज होना चाहिए। अगर आपको python का कोई भी वेब फ्रेमवर्क आता है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको फ्लास्क आता है तो आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन Django को यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। इसके अलावा आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पे आपको काम करने आना चाहिए, एमवीसी फ्रेमवर्क का आपको नॉलेज होना चाहिए। तो बेसिकली दोस्तों अगर आपको python Django का नॉलेज है तो आप अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे इन्होंने जो भी चीजें मांगी है दोस्तों, लिनक्स के बारे में इन्होंने आपसे पूछा है, इसके अलावा यहाँ पे आपने एम, इन्होंने एमवीसी आर्किटेक्चर के बारे में आपसे पूछा है, तो इन सारी चीजों को अपने प्रोफाइल पे, अपने रिज्यूम पे जरूर लिखिएगा। जो जो चीजों इन्होंने स्किल की डिमांड की है, इन सारी चीजों को अपने रिज्यूम पे जरूर लिखिएगा और इसे साइड बाय साइड जरूर पढ़ते रहिएगा। अगर आपको python Django आता है तो आप अप्लाई कर दीजिएगा। अब अगर बात कर लें जो दूसरी internship की अपॉर्चुनिटी है एसडीईटी की, तो ये भी दोस्तों बेंगलुरु लोकेशन के लिए और यहाँ पे भी आपको 30 से चालीस हजार रुपए यहाँ पे internship के लिए स्टाइपेंड मिलने वाला है। और ये internship दोस्तों तीन महीने से छह महीने की होने वाली है। अगर आप दोनों internship पे काम करते हो तो आप इसे फुल टाइम जॉब अपॉर्चुनिटी में भी कन्वर्ट कर पाओगे। और यहाँ पे दोस्तों सैलरी भी काफी अच्छी होती है, hackerearth में आपको अच्छी खासी सैलरी भी ऑफर होती है। बात कर ले यहाँ पे आपको क्या क्या स्किल रिक्वायर्ड है, तो अगर आपको सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का स्किल पता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। आपको वेब टेक्नोलॉजीज आती है, H T M L, C S S, JavaScript अगर आपको आता है। इसके अलावा अगर आपको टेस्टिंग का नॉलेज है, अगर आप टेस्टिंग से फेमिलियर हो तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जैसे कि python या फिर Java आता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको basically H T M L, C S S, JavaScript, Python या Java, इसमें से कोई भी एक चीज आता है तो आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी चीजें दोस्तों अगर आपको आती है तो इसके लिए आप अप्लाई कर दीजिएगा। और मैं फिर से आपको बता रहा हूं दोस्तों, आप अपने रिज्यूम को जो भी स्किल इन्होंने मांगी है उसके हिसाब से तैयार करिएगा ताकि आपका जो भी रिज्यूम है यहाँ पे वो शॉर्टलिस्ट हो पाए। अप्लाई करना चाहते हो दोस्तों तो आपको यहाँ पे अप्लाई का बटन मिलता है जिसपे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आता है। यहाँ पे आपको दोस्तों अपना first name, last name, email address, phone number और रिज्यूम को अपलोड करना होता है। एक बार इसे अपलोड करने के बाद आपका जो इन्फॉर्मेशन है hackerearth के टीम के पास चले जाता है और उसके बाद वो रिज्यूम की शॉर्टलिस्टिंग करते हैं और इसके बाद आपको ईमेल के थ्रू या फिर रिज्यूम पे आपने जो भी मोबाइल नंबर दिया है उस पर आपको नोटिफाई किया जाता है और आपके आगे के राउंड्स होते हैं। आगे के राउंड्स में दोस्तों आपके प्रोग्रामिंग का राउंड होता है और उसके बाद आपका यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू होता है। उसके बाद आपको यहाँ पे internship ऑफर होती है। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है इसे सब्सक्राइब कर दीजिए और telegram चैनल से जरूर जुड़िएगा दोस्तों, जहां पे आपको इस तरह के इंफॉर्मेशन रेगुलर मिलते रहते हैं। लिंक उसका डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। इस इंफॉर्मेशन को कॉलेज के स्टूडेंट तक जरूर शेयर करिएगा। Thank you.